आइए तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की। इसमें क्या बोला है कि expenditure और सेविंग ऑफ अ पर्सन जो है वो फोर इज टू थ्री के रेशियो में है। इसके बाद है कि सेविंग्स को इसने वन बाई फाइव से इंक्रीज किया है। अच्छा, saving is increased by one by five of his income, ध्यान रहे इनकम का वन बाई फाइव और इनकम को सेम ही रखा है, तो हमें बताना है कि new ratio of expenditure and saving क्या हो जाएगा। तो आइए यहाँ पे सेविंग्स है, expenditure है, दोनों को ऐड करके क्या आ जाएगा इनकम। तो यहाँ वन बाई फाइव की बात हो रही है, मतलब फाइव से डिविजिबल होने पे सही रहता, तो हमने ना सेविंग को फोर के बदले में, अच्छा फोर इज टू थ्री है तो फोर है expenditure, तो expenditure को फोर के जगह पे फोर्टी लिख लिया और इसको थ्री के जगह पे थर्टी लिख लिया। तो अगर हम बात करें तो इनकम हो जाएगा टोटल सेवेंटी। फिर बोलता है कि भैया सेविंग्स को आपको बढ़ाना है और कितना से बढ़ाना है, तो बोल रहा है कि टोटल इनकम जो है उसका वन बाई फाइव से बढ़ाना है। तो अगर हम सेवेंटी का वन बाई फाइव करें तो कितना आ जाएगा, चौदह आ जाएगा। तो इनकम जो है, सेविंग्स जो है चौदह से बढ़ गया तो कितना हो गया, थर्टीन प्लस फोर्टीन करेंगे तो थर्टी प्लस फोर्टीन ये हो गया फोर्टी फोर। अगर इनकम सेम है तो expenditure को फोर्टीन से कम करना पड़ेगा और expenditure कितना हो गया ट्वेंटी सिक्स। सो नया सेविंग्स और expenditure का रेशियो आ गया है forty four is to twenty six, जो कि सिंप्लीफाई होकर आ जाएगा कि बाईस इज टू तेरह, twenty two is to thirteen. Savings और expenditure का रेशियो है, क्वेश्चन में expenditure एंड सेविंग्स पूछा है, थर्टीन इज टू ट्वेंटी टू हो जाएगा, जो कि है ऑप्शन नंबर थ्री। तो उम्मीद है ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। अगर कोई भी समस्या है आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ लें। तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट पीवाईक्यू का सोल्यूशन मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सॉल्यूशन के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।